हम लोग बात करने जा रहे हैं मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना में क्लास करने के लिए सूचना आ गई है, किसको किसको बुलाया गया और किसे किसे रोका गया है क्लास करने से, उसके संबंध में बात करेंगे। तो जो लोग भी वाराणसी मंडल से संबंधित हैं उनके लिए भी जस्ट सूचना आई है कल शाम को, और मैं आज वीडियो बना रहा हूँ उसके ऊपर। और उसमें सूचना यह दी गई है कि वाराणसी मंडल से जो लोग वाराणसी जनपद के हैं, वाराणसी मंडल के जो चार जनपद हैं उसमें से केवल वाराणसी जनपद के जो संबंधित अभ्यर्थी हैं अभ्युदय योजना से संबंधित, ऐसे लोग ही अभी क्लास करने जाएंगे, क्योंकि मंडलों के जनपदों में क्लासेस स्टार्ट करने का प्रोग्राम दिसंबर से ही स्टार्ट हो जाएगा। इसीलिए अन्य जनपद वाले लोग मंडल के उस जनपद में नहीं जाएंगे जहां पे क्लासेज अभी करंट टाइम में चल रही हैं, क्योंकि अलग-अलग हर एक जनपदों में क्लासेज स्टार्ट करी जानी है। तो अभी वाराणसी मंडल के जो वाराणसी जनपद के विद्यार्थी हैं वो लोग क्लास करने यूपीएससी यूपीपीएससी वाले साढ़े ग्यारह बजे जाएंगे। कहाँ जाएंगे वो अभी आप आगे सुन लेंगे। और दो बजे से पाँच बजे के बीच में आईआईटी और नीट वाले क्लास करने जाएंगे। किन्हें नहीं जाना है, जो लोग सेकेंड ईयर में हैं और जो लोग फर्स्ट ईयर में हैं, ऐसे लोग क्लास करने नहीं जाएंगे, उसमें रोका गया है। साथ ही बताया गया है ऐसे लोग घर बैठे-बैठे ऑनलाइन क्लास देख सकते हैं। वही ऑफलाइन क्लास जो चलती है उसी की लाइव रिकॉर्डिंग चलती है, कहीं-कहीं रिकॉर्डेड रहती है वीडियो, वो आप घर बैठे-बैठे देख सकते हैं। थर्ड ईयर वालों को वहाँ बुलाया गया है जो इस साल थर्ड ईयर में है या थर्ड ईयर कर चुके हैं, ऐसे कैंडिडेट को बुलाया गया है। एड्रेस वगैरह भी आगे आप ऑडियो में सुन लेंगे। वाराणसी अभ्युदय सेंटर के सर ने पूरा का पूरा सूचना दिया है, वो आगे अभी हम आपको सुनाएंगे। फिलहाल जो लोग पिछली बार एग्जाम दिए थे, पहली पहली बार एग्जाम दिए थे अभ्युदय योजना में, वो लोग सक्सेस हुए थे, वो लोग सफल हुए थे, पास हो गए थे। लेकिन इस बार जो लोग दिए हैं वो लोग मान लीजिए पास नहीं हो, अगर पहली बार दिया हो पास हो गया हो कोई कैंडिडेट और इस बार ना पास हो पाया हो, ऐसे कैंडिडेट भी वहाँ जा कर के ऑफिस में मिल करके सर से ऑडियो में आगे आप सुन लेंगे, ऐसे लोग भी क्लासेज अटेंड कर सकते हैं। बाकी जो लोग इस समय कैंडिडेट सफल है, पास है, वही लोग क्लास अटेंड करने जाएंगे। जो एग्जाम नहीं दिए थे ऐसे लोग वहाँ क्लास नहीं करेंगे। ऑनलाइन क्लासेज आप कैसे करें, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक अभ्युदय योजना के अठारह मंडल के वीडियो का एक यूट्यूब चैनल है, उसे आप ज्वाइन कर लेंगे। वहाँ पे वो लोग वीडियो हमेशा डालते रहते हैं। फिलहाल इधर काफ़ी दिन से वीडियोज़ नहीं आ रहे हैं उस पर, मैंने काफ़ी दिन से देखा है उस पर, क्योंकि अभी क्लासेज वगैरह नहीं चल रहे होंगे तो नहीं डाल रहे होंगे। फिलहाल आप उसको ज्वाइन कर लेंगे तो वहाँ पे वो क्लासेज वगैरह डालते हैं। जहाँ जहाँ जैसे जैसे क्लासेज चलती है हर एक मंडलों में, जनपदों में जहाँ भी चलती है, वहाँ की वो रिकॉर्डिंग लाइव या वहाँ पर रिकॉर्डेड वीडियो आपको मिल जाता है। तो अक्सर मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसको डालता रहता हूँ, क्योंकि काफ़ी लोग पूछते रहते हैं कि अभ्युदय योजना का जो क्लासेज है वो कहाँ से देखें, ठीक है, तो उसका वहाँ पे डिटेल आपको मिल जाएगा। बाकी क्लास करने के लिए मेल वगैरह करा गया है और अन्य जनपदों में या अन्य मंडलों में जिनको क्लास के लिए कोई मेल मैसेज कांटेक्ट नहीं किया गया है किसी के थ्रू या कॉल के थ्रू, ऐसे लोग अभी भी धैर्य बनाए रखें, क्योंकि क्लासेज अभी कहीं स्टार्ट नहीं हुई हैं, इसीलिए आपको कॉन्टैक्ट नहीं किया गया है। कुछ कैंडिडेट जाकर के कॉन्टैक्ट किए हैं अपने अपने सेंटर पे, तो बताया गया है कि आप लोग घर जाइए आराम से, और जब क्लासेस स्टार्ट होने का शेड्यूल्ड हो जाएगा तो आप लोगों को कॉल मैसेज या मेल करा जाएगा और आप लोग तब जा कर के ज्वाइन करिएगा क्लास, ठीक है। तो ऑनलाइन क्लास आप कैसे करें मैंने आपको बता ही दिया इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अठारह मंडल के यूट्यूब चैनल का लिंक मैंने दे रखा है, मैंने तभी से दे रखा है जब अभ्युदय स्टार्ट हुआ था, तब से मैं वो लिंक हमेशा डालता रहता हूँ, वह हमेशा मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वो होगा अभ्युदय की वेबसाइट का होगा। बाकी मेरे वेबसाइट का भी लिंक आपको पहला पहला मिल जाएगा, क्योंकि जो भी अपडेट्स आते रहते हैं हम अक्सर उस पर अपडेट करते रहते हैं। और मेरे आप वेबसाइट पे आप कैसे पहुँचे वो आप लास्ट में देख लीजिएगा। फिलहाल अभी आपको मैं सुनाता हूँ अभ्युदय सेंटर के सर क्या कह रहे हैं। फिलहाल और कुछ पूछना होगा कमेंट बॉक्स में पूछिएगा।
कैसे हैं आप सभी विद्यार्थी? आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे और अच्छी तरह से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे और तैयारी आपकी अच्छी चल रही होगी। कठिन परीक्षाएँ हैं, इसमें सफलता पाना इतना आसान नहीं है, पर हाँ, जहाँ से आप शुरू कर चुके हैं, जहाँ से आपने शुरुआत की है, वहाँ से आप सभी बेहतर स्थिति में हैं और मेहनत कर रहे हैं। आ, ये मैसेज जो मैं दे रहा हूँ अब उन विद्यार्थियों के लिए है जिन्होंने इस बार जो हमारी यूपीएससी की जो पिछले महीनों में अभ्युदय योजना में पढ़ने के लिए, वाराणसी मंडल में पढ़ने के लिए जो एंट्रेंस एग्ज़ाम हुआ था अभ्युदय पोर्टल पे, उसको क्वालिफाई किया है और जो पास कर चुके हैं। आ, पुराने सभी विद्यार्थियों से मैंने कई बार अवगत कराया था कि इस बार भी जो टेस्ट हो रहा है उसको आप सभी फिर से दे दें, तो उम्मीद है सभी विद्यार्थियों ने वो टेस्ट दिया होगा और सब क्वालिफाई भी कर चुके होंगे। आ, तो मैंने ईमेल, जिस ईमेल से आप सभी ने वो फॉर्म फिल किए थे, नए स्टूडेंट भी बहुत सारे हैं। उम्मीद है कि कुछ नए स्टूडेंट कल जिससे जो मैंने ईमेल किया है उसके बाद भी इस चैनल पे जुड़े हैं, तो ईमेल सबको जा चुके हैं। अभी ये मैसेज केवल उन विद्यार्थियों को मैं दे रहा हूँ जिन्होंने टेस्ट क्वालिफाई किया है और चयनित हो गए हैं और उनकी क्लासेस कल सुबह साढ़े ग्यारह बजे से राजकीय संत रविदास I S P C शिक्षण संस्थान में शुरू हो रही हैं। अभी कल हम केवल कल के लिए केवल सिर्फ वाराणसी जनपद के विद्यार्थियों को बुला रहे हैं। आ, देखते हैं कितनी संख्या रहती है उस हिसाब से, क्योंकि वहाँ सीटों की अवेलेबिलिटी आपको पता है बहुत कम है। कल जो वाराणसी के लिए चयनित विद्यार्थी हैं केवल वो आएँ और फिर आगे अगले दिनों में उसके हिसाब से हम लोग मॉडिफाई कर लेंगे। वैसे बहुत जल्द ही सभी जनपदों में, वाराणसी मंडल के चारों जनपदों में संभवतः अगले माह तक ये योजना शुरू हो जाएगी, तो आपको अपने घर के नज़दीक पढ़ने का मौका मिलेगा, तो कतई परेशान होने की ज़रूरत नहीं और तब तक आप ऑनलाइन चीज़ों से पूरी तरीके से जुड़े रह सकते हैं। इस बार हम कोशिश कर रहे हैं कि ऑफलाइन मोड की ऑनलाइन क्लासेस और बेहतर तरीके से आप लोगों तक पहुँचे, तो ज़रा भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बाकी अगर सीट सीटों की अवेलेबिलिटी रहती है तो वो बच्चे जो पहले दे चुके हैं और किसी कारणवश उनका सिलेक्शन नहीं हुआ है तो वो आके ऑफिस में मुझसे मिल लेंगे, फिर देखा जाएगा कैसे हो पाता है। और आप लोगों ने क्लासेस भी की हैं, तो कल साढ़े ग्यारह बजे से किनको आना है आप इस चीज़ को समझिए। वाराणसी से भी सभी नहीं, केवल वो बच्चे जो सेलेक्टेड हैं और जो या तो स्नातक उत्तीर्ण हैं, ग्रेजुएशन पास कर चुके हैं या अंतिम वर्ष में हैं। अगर फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में जो बच्चे हैं वो ना आए कृपया, वो ऑनलाइन क्लासेस करें, क्योंकि सीटों की अवेलेबिलिटी बहुत कम है वहाँ पे। सौ सवा सौ से ज़्यादा बच्चों के वहाँ बैठने की व्यवस्था नहीं है और जो स्टूडेंट की संख्या है वो काफ़ी ज़्यादा है। आ, तो इस चीज़ को समझते हुए पहले सिर्फ कल वाराणसी वाले बच्चे आए, आगे हम देखते हैं अगर जगह रहती है तो उस हिसाब से फिर आगे उसको बाकी स्टूडेंट्स के लिए भी ओपन रखेंगे। तो कल सभी विद्यार्थी पहुँचें और वो रहें जो ग्रेजुएशन पास कर चुके हैं या थर्ड ईयर में हैं और यूपीएससी यूपीपीएससी की सभी शैक्षिक अर्हताएँ पूर्ण करते हैं, उन सभी को आयु के हिसाब से सभी मानकों को, हाँ तो आयु का मानक है, शैक्षिक अर्हता का मानक है, सबको फुलफिल करते हैं, वो विद्यार्थी कल साढ़े ग्यारह बजे से आएँ। नीट और जेई के विद्यार्थियों की क्लासेस सारा में काफ़ी सब, सबसे शुरू ही चल रही है और जो नौ चयनित विद्यार्थी हैं वो विद्यार्थी आ, आ, सारा में जाके संत अतुलानंद रेजिडेंशियल एकेडमी होलापुर में दो बजे से क्लासेस उनकी शुरू होती है, पाँच बजे तक चलती हैं, वहाँ वो कक्षाएँ नियमित करें जाके। मैथमेटिक्स की क्लासेस भी आ, कल से शुरू हो जाएगी। मैथमेटिक्स की क्लासेस को रोका गया था बीच में, तो सभी बच्चे अब अपनी क्लासेस लगातार करें और आ, कल फिर मिलते हैं आप सभी से। Thank you.
मेरे वेबसाइट पर आने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आप गूगल के सर्च बॉक्स में आ जाएंगे और यहाँ आपको टाइप करना है 2012 सरकारी नौकरी बिना किसी स्पेस के, स्पेलिंग वगैरह ध्यान से देख लीजिए। इसके बाद आपको इंटर कर देना है, यानी कि सर्च पर क्लिक कर देना है और सबसे पहला पहला लिंक मेरे वेबसाइट का आपको मिल जाएगा, जिससे इस पर आपको क्लिक करना होगा और जैसे उस पर क्लिक करेंगे मेरे ऑफिशियल वेबसाइट पे आप पहुंच जाएंगे। या तो आप गूगल पर टाइप कर सकते हैं नौकरी ऐप डॉट ब्लॉग स्पॉट। जैसे ही आप इसको टाइप करेंगे और सर्च करेंगे सीधे मेरा ही वेबसाइट फिर आपको दिख जाएगा। और देख लीजिए इस पर नहीं करना है आपको, इस पर करना है। आप इस पर फर्स्ट लिंक पर आप क्लिक कर देंगे और सीधे मेरे वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। देख सकते हैं यहाँ से भी मेरे ऑफिशियल वेबसाइट पर आप पहुँच सकते हैं।